हेलो दोस्तों, welcome back to my channel. कैसे हैं आप सभी? उम्मीद करती हूँ कि आप सब भी बहुत अच्छे होंगे। दोस्तों, रोज़ की तरह आज भी मैं आपके लिए लेकर आई हूँ एक से बढ़कर एक ऐसे धमाकेदार टिप्स जो आपके रोज़ के खर्चों को बिल्कुल कम कर देंगे और साथ ही साथ आपके घंटों लगने वाले काम को मिनटों में निपटा देंगे। तो आज मैं आपके साथ शेयर करने वाली हूँ ढेर सारी ऐसे किचन और घर से रिलेटेड बहुत सारी ऐसे टिप्स जिससे आपके घंटों का काम भी मिनटों में हो जाएगा। तो चलिए फिर बिना देरी के वीडियो देखना शुरू करते हैं। वीडियो ज़रा से भी पसंद आए तो ज़रूर से लाइक कीजिएगा, दोस्तों के साथ ज़रूर शेयर करें और चैनल पर पहली बार आए हैं तो सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलें। दोस्तों, जूते तो हम सब लोग यूज़ करते हैं, लेकिन आपने देखा होगा कई बार ये जूतों के जो नीचे का तला होता है ये एड़ियों की तरफ से हमें चुभने लग जाता है, क्योंकि धीरे धीरे करके ये पूरा घिस जाता है और ये हमें धीरे धीरे करके चुभना शुरू हो जाता है। अब कई बार तो हमारा इस तरफ ध्यान ही नहीं जाता है, लेकिन हम सोचते हैं कि इसको चेंज कराएंगे। लेकिन मैं आपको एक तरीका बता सकती हूँ कि अगर आपके साथ भी ऐसा कुछ होता है तो आप इस ट्रिक का यूज़ कर सकते हैं, जिससे आपके पैरों में किसी भी तरीके की कोई भी चुभन नहीं होगी और ये बहुत ही आपको चलने में बहुत कंफर्टेबल लगेगा और बहुत ही ज़्यादा सॉफ्ट लगेगा। आप चाहें तो ना यहाँ पर पैड यूज़ कर सकते हैं और इसके पीछे की जो चिप होती है इसको निकाल दीजिए और इसे अच्छे से चिपका सकते हैं, या फिर इसे आप ऐसे ही यूज़ कर सकते हैं। ऐसे भी ये आपको बहुत कंफर्टेबल रहेगा, आपको फिक्स करने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी और साथ ही साथ आप इसे ईजिली रिमूव भी कर सकते हैं। तो इसी तरीके से जैसे कि मेरे यहाँ पर भी इसमें बहुत ही ज़्यादा ही पतला हो गया है, जिसना एडियम बहुत बारी चुभता है, तो मैं यहाँ पर इसको यूज़ करने वाली हूँ और पहनने में ना बहुत ही सॉफ्ट लगता है, बहुत ही कंफर्टेबल लगता है। आप एक बार ट्राई करके देखना, अगर आपके जूतों में भी इसी तरह की कोई भी प्रॉब्लम है ना तो आपको ये बेहद पसंद आएगा और उसके बाद जब कभी भी आपके पास टाइम हो तो आप इसे ठीक करवा सकते हैं। तो चलिए बढ़ते हैं अब अगली यूज़फुल टिप की तरफ। दोस्तों, किचन में काम करते हुए हम जब कभी भी इस किचन के कपड़े का यूज़ करते हैं, चाहे तो गैस को साफ़ करने के लिए करते हैं, कई बार हम हाथ पोंछने के लिए करते हैं, तो कई बार हमें ये कपड़ा गीला करना पड़ता है। इस कपड़े का हम पूरा दिन यूज़ करते हैं किचन में, लेकिन हम कई बार ना सोचते हैं कि इसको अच्छे से धोकर सुखा दें, लेकिन उतनी बार हमें इसका यूज़ करना पड़ता है कि इसे सुखाया भी जाए नहीं जाता है, क्योंकि टाइम लग जाता है सूखने में और कई बार इस कपड़े में से ना बहुत ही बुरी स्मेल भी आती है। तो आज मैं आपके साथ ना एक ऐसी ट्रिक शेयर करने वाली हूँ जिसके बाद आपका ये कपड़ा तुरंत सूख जाएगा और आपको ज़्यादा मेहनत भी नहीं करनी पड़ेगी। तो यहाँ पर फ़िलहाल मैं गैस को ऑन कर लेती हूँ। अब जब कभी भी आप खाना बनाते हैं ना, तो हम कोई भी कढ़ाई में खाना बना रहे हैं, किसी पतीले में या कुकर में खाना बना रहे हैं, तो जब खाना तैयार हो जाता है हमारा और हम गैस बंद कर देते हैं, उस टाइम पे हमारा वो बर्तन काफ़ी ज़्यादा गर्म रहता है। तो अगर आपको कपड़ा सुखाना हो तो आप क्या कर सकते हैं, तो आप यहाँ पर कुकर के ऊपर इस गीले कपड़े को रख दीजिए। आप देखेंगे कि कुछ ही सेकंड्स के अंदर ये कपड़ा पूरी तरीके से सूख जाएगा और साथ ही साथ इसमें जो स्मेल होती है खाने पीने की, क्योंकि हम इसको बहुत ज़्यादा यूज़ करते हैं किचन में, वो भी बिल्कुल गायब हो जाएगी। यानी कि आपको इसे बार बार धूप में सुखाना नहीं पड़ेगा और घर के अंदर ही आप इसे किसी भी बर्तन जो भी इस पर आप खाना बना रहे हो उसके ऊपर डाल दीजिए, तो ये बिल्कुल कुछ ही सेकंड्स में फ़ौरन सूख जाएगा, क्योंकि बर्तन इतना गर्म होता है और उसकी हीट से ही ये कपड़ा कुछ ही मिनटों में सूख जाता है। तो ध्यान रखिएगा कि गैस बिल्कुल भी ऑन ना रहे। चलिए बढ़ते हैं अगले टिप की तरफ।
दोस्तों, जब कभी भी हम प्लास्टिक के इस तरीके के कंटेनर यूज़ करते हैं खाने पीने के लिए, तो आपने एक चीज़ नोटिस की होगी कि हम जब खाना खा लेते हैं तो इसमें ना नीचे सब्जी और ऑयल सब कुछ लगा होता है, जो कि साफ़ करने के बाद भी कई बार इसमें ना चिपचिपापन रह जाता है। अगर आपके पास इस तरीके का कंटेनर है तो आपको इस चीज़ के बारे में ज़रूर पता होगा। लेकिन इसमें से ना कई बार ना जो खाने की स्मेल होती है वो बिल्कुल भी नहीं जाती है, चाहे हम उसे कितना भी अच्छे से साबुन से साफ़ कर लें। तो मैं आपको एक ट्रिक बताती हूँ। गर्म पानी और न्यूज़पेपर किसी भी तरीके की चिकनाई और स्मेल को ख़त्म करने के लिए बहुत ही ज़्यादा कारगर होता है। अगर आपके किसी भी इस तरीके के एयर टाइट कंटेनर में या फिर टिफ़िन में जो प्लास्टिक का हम यूज़ करते हैं, अगर किसी भी तरीके की स्मेल या चिकनाई रह जाती है तो आप उसमें थोड़े से न्यूज़पेपर के टुकड़े या फिर टिश्यू पेपर के टुकड़े डाल दीजिए। लेकिन न्यूज़पेपर के टुकड़े होंगे ना तो ज़्यादा अच्छा रहेगा। और गर्म पानी डाल दीजिए और दो मिनट के लिए कम से कम आप इसे ऐसे ही छोड़ दीजिए। आप देखेंगे जितनी भी चिकनाई होगी वो बिल्कुल अच्छे से रिमूव हो जाएगी और जितनी भी स्मेल इसमें होगी वो न्यूज़पेपर पूरी तरीके से ऑब्जर्व कर लेगा। तो मैंने यहाँ पर इसको दो मिनट बाद अच्छे से खाली कर दिया है। तो मैं आपको दिखाऊंगी कि इस पानी के अंदर ना कितनी ज़्यादा चिकनाई आ गई है। और उसके बाद हम इसे न्यूज़पेपर के टुकड़े को अच्छे से साफ़ कर लेंगे टिफ़िन को। और मैं आपको दिखाती हूँ कि इसको हम किसी भी उसके बाद कपड़े से साफ़ कर लीजिए या फिर पानी से साफ़ कर लीजिए तो ये बहुत अच्छे से क्लीन हो जाता है। सबसे बड़ी बात, इसमें किसी भी तरीके की ना कोई भी फिर खाने पीने की स्मेल बिल्कुल भी नहीं रहती है। अब इसे आप किसी भी बर्तन धोने के साबुन से या फिर लिक्विड से आप इसे साफ़ कर लीजिए, बिल्कुल क्लीन हो जाएगा अच्छे से और कोई भी स्मेल इसमें नहीं रहेगी। अगर आपके टिफ़िन या कंटेनर में भी जो खास तौर पर प्लास्टिक को हो ऐसी प्रॉब्लम रहती है तो आप इस ट्रिक का यूज़ करेंगे ना तो आपको बहुत पसंद आएगा। चलिए बढ़ते हैं अगली टिप की तरफ। दोस्तों, आपने देखा होगा मैंने कुछ वीडियो पहले एक ट्रिक बताई थी कि यहाँ पर हम कुशन जो कवर होता है उसको चढ़ाने के लिए पॉलीथीन का यूज़ कर सकते हैं, लेकिन आज हम यहाँ पर किसी भी तरीके की कोई पॉलीथीन यूज़ नहीं करने वाले हैं। और जो हम पिलो कवर पहनाने में बड़ी झंझट हमें लगती है ना, कई बार हमें बहुत मशक्क़त करनी पड़ती है, तो वो भी नहीं करनी पड़ेगी। तो हम यहाँ पर पिलो कवर ले लेंगे और इसको सबसे पहले ना उल्टा कर लेंगे। उल्टा करने के बाद इसे आप ध्यान से देखिएगा किस तरीके से पहनाना है। बहुत आसान ट्रिक है और आप बहुत आसानी से ना पिलो कवर डेली अगर आपको चेंज करने पड़ते हैं तो आप बहुत आसानी से इसको कर पाएंगे। तो सबसे पहले पिलो कवर को इस तरीके से उल्टा कर ले और अंदर की तरफ से जहाँ से सीधा है उस पार्ट में आपको ऐसे हाथों को फंसा लेना है कोनों से, और उसके बाद जो पिलो है हमारा तकिया उसे कोनों से अच्छी तरीके से ऐसे कपड़े को इसमें डाल देना है। उसके बाद इसे हम थोड़ा सा घुमा देंगे और ये जो हमने कवर इसमें डाला है इसे सीधा हमने खींच देना है। ऐसा करने से ना बिल्कुल आसानी से बिना ज़्यादा टाइम वेस्ट हुए हम पिलो कवर को अच्छे से पहना सकेंगे। तो है ना कमाल की ट्रिक। इसमें आपको किसी भी तरीके की पॉलीथीन की ज़रूरत नहीं रहेगी और साथ ही साथ बहुत आसानी से आप पिलो कवर पहना पाएंगे, कोई भी मशक्क़त आपको ज़्यादा नहीं करनी पड़ेगी। तो अगर आपको भी पिलो कवर चढ़ाने में कोई दिक्कत होती है तो इस तरीके का यूज़ करेंगे तो बिल्कुल भी कोई प्रॉब्लम नहीं होने वाली है। चलिए बढ़ते हैं अगली यूज़फुल टिप की तरफ। दोस्तों, रसोई घर में हम जब खाना बनाते हैं ना तो सबसे ज़्यादा गैस खर्च होती है और हम सभी जानते हैं कि गैस आजकल कितनी ज़्यादा महंगी हो गई है। तो आप एक ट्रिक अपना सकते हैं। कभी भी अगर आपको कोई भी खाना बनाना हो, अगर तरी वाला कोई खाना बनाना है तो आप क्या करिए, हमेशा हमेशा कुकर में ही बनाइए। तो कुकर में क्या होता है, बहुत ज़्यादा टाइम नहीं लगता है और कुछ ही मिनटों के अंदर, कुछ ही सीटी के अंदर खाना बनकर तैयार हो जाता है। लेकिन यहाँ पर भी आप एक काम कर सकते हैं, अगर आप चाहते हैं कि प्रेशर कुकर में खाना फटाफट से सीटी आने लगे और खाना मिनटों में बिल्कुल तैयार हो जाए, तो आप इसके अंदर जब भी पानी डालते हैं ना तो हमेशा इसमें गर्म पानी डालिए। गर्म पानी डालने से फ़ायदा ये होता है कि एक तो गैस ज़्यादा खर्च नहीं होती, पानी को गर्म होने में वरना टाइम लगता है। पहले से ही गर्म पानी होगा तो सीटियाँ फटाफट आना शुरू हो जाएंगी और बहुत ज़्यादा टाइम वेस्ट नहीं होगा। पानी ऑलरेडी गर्म रहेगा, खाना बिल्कुल गर्म रहेगा, तो हमारा जो कुकर है वो बहुत जल्दी खाना हमारा बनाकर तैयार कर देगा और बहुत ज़्यादा देर तक हमें गैस को खर्च भी नहीं करना पड़ेगा और इस तरीके से हमारी बचत भी हो जाएगी। तो अगर आपको ये ट्रिक अच्छी लगी होगी तो इसको आप ज़रूर से शेयर करिएगा और अगर आप इस ट्रिक को पहले से यूज़ कर रहे थे तो प्लीज़ कमेंट करके ज़रूर बताइएगा कि आपको ये टिप पहले से पता थी और आप इसका पहले से ही यूज़ कर रहे हैं। उसके बाद आप कुकर का ढक्कन लगा दीजिए, आप देखेंगे कुछ ही सेकंड्स के अंदर सीटियाँ खुद ब खुद आनी शुरू हो जाएंगी और उसके बाद आपका खाना कुछ ही देर में मिनटों में बनकर तैयार हो जाएगा। तो बहुत ज़्यादा टाइम वेस्ट भी नहीं होगा। तो जैसे कि आप देख सकते हैं तुरंत की तुरंत इसमें सीटियाँ आना शुरू हो गई है और ख़ास तौर पर ना यहाँ पे ज़्यादा इंपॉर्टेंट ये है कि गैस की काफ़ी सारी बचत होती है। तो उम्मीद करती हूँ कि आपको ये ट्रिक पसंद आई होगी। खास तौर पे हाउस वाइफ के लिए तो ये बहुत अच्छी ट्रिक है, तो आप भी इस ट्रिक का ज़रूर से यूज़ करिएगा। तो दोस्तों ये काफ़ी सारी ऐसी टिप्स थी जिनका इस्तेमाल अगर आप करते हैं तो एक तो आपके डेली खर्चों में काफ़ी ज़्यादा कमी आएगी, किसी भी तरीके का कोई पैसा आपको खर्च नहीं करना पड़ेगा और साथ ही साथ आपके काम भी बहुत आसान हो जाएंगे। मतलब हर काम को करने के लिए आपको ज़्यादा सोचना नहीं पड़ेगा, ज़्यादा टाइम भी नहीं लगेगा। तो दोस्तों अगर वीडियो आपको अच्छी लगी हो तो रोज़ की तरह एक लाइक ज़रूर करिएगा, दोस्तों के साथ ज़रूर शेयर करें और कमेंट करके ज़रूर बताइएगा कि आप इस वीडियो को दुनिया के कौन से कोने से देख रहे हैं। कल मिलेंगे फिर से कुछ नई टिप्स के साथ। Bye bye.